पहले भी एमने कहा है कि उनका जो मुद्दा है पहलवानों का रेक्ति कर दोब से भी मैंने कहा है बाकी सब नेता हुने तो पर उनको न्याए मिलना चीए सब उसके साथ है सब उस बहावना के साथ है बलकि कल भी मैंने ब्यान दिया था जब मुझे पता चला कि वो गंगा नदी में विसरजित करने वाले हैं मेडल तो मैंने जजज़र से अपील की थी कि ऐसा नहीं करना चाहिए और मुझे इस बात की खुशी है कि उन्होंने इस बहावना को स्वीकार किया बाती लोगों ने भी अपील की होगी और अपील की है तो निश्चित रूप से कानूनी प्रक्रिया चल रही है और न्यायले के माध्यम से निश्चित रूप से उनको न्याय मिलना चाहिए सब लोग उनके उस रूप में साथ है वो यहीं कह रहे हैं सब नियाय प्रब मिले हैं क्या अरचन है क्यों नहीं बात करनी चाहिए किंद्री निताओं को पहलवानों से तकिये निश्चित रूप से ये विशे जो विशे उनका है वो मुख्य तोर से कानूल विवस्था का विशे है F.I.R. हो चुकी है जाच चल रही है नियाय ले सरवोच नियाय ले के भी त्यान में मामला है हम सब को पता है और छोटी अदालते भी उसमें जुड़ी हुई है 100% नियाय मिलना चाहिए सब इसके पक्स में है क्योंकि ये प्रक्रिया पुलिस परसासन और नियाय की प्रक्रिय सब उनके ठिलाफ कोई नहीं है कि सब लोग चाहते हैं उनको नियाय मिलने की केवल प्रक्रिया का विशय प्रक्रिय। उनको जो न्याय मिलना है F.I.R. के बदले में न्याय मिलना है F.I.R. बेखरेक में हुई है न्याय लेके उस पर कारवाई चल रही है जो ही उस पर चार सीट बनेगी जो ही उस पर जो भी कारवाई बनेगी जिस पर उन्होंने आरोप लगाए हैं उस पर चार्ट वर्सिस रादपूर्ट भी किया जा रहा है आप कितने सहमत हैं इस चीज़ को बहुत ही दुर्भाग्य पूर्ण है जो आपने कहा और इसमें खिलाडी सब के होते हैं सब के साजे के होते हैं खिलाडियों को किसी भी कौम में नहीं बाटना चाहिए खिलाडी देश के होते हैं तिरंगा उठाते हैं इसलिए खिलाडियों को हम इस परकार से बाट कर ना देखें आले भी किसी भी वर्ग से आ सकते हैं और किसी भी वर्ग के व्यक्ति कोई गलती करता है तो उसके खिलाब भी लोग निश्चित रुप से F.I.R. करेंगे भी तो जाएंगे भी तो इसको वर्गों में बाटकर नहीं देखा जाना जाए